So hey and welcome guys, हमारी यूट्यूब फैमिली का वापस से एक नया सदस्य हो गया। ओल्ड वाली हमारी जो क्लासिक 350 थी वो हमने सेल करके नई ले ली है रॉयल एनफील्ड, जो टॉप मॉडल है इसका Royal Enfield Hunter 350, उसका ये टॉप मॉडल हमने ले लिया है। तो गाइज इस पूरी गाड़ी का पूरा रिव्यू वगैरह देखेंगे, गाड़ी कैसी है और हमने यही क्यों ली, क्लासिक क्यों नहीं ली, स्टैंडर्ड क्यों नहीं ली, दूसरी क्यों नहीं ली, हमने हंटर ही क्यों ली हमारे हिसाब से। तो इस गाड़ी का पूरा रिव्यू देखेंगे। तो गाइज डेफिनेटली बहुत इंजॉयबल एंड बहुत अच्छा वीडियो होने वाला है। तो चलते हैं वीडियो पर बिना किसी टाइम वेस्ट किए। तो hello guys, it's Mahesh and you are watching Great Rajasthan Tech again. So let's get started.
So guys Royal Enfield Hunter 350 में इस तरह के आपको कीज़ मिल जाती है, इस तरह का आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है यहाँ पर, जो कि डिजिटली और एनालॉग दोनों आपको देखने के लिए मिलता है। बाकी एसेसरी की अपन नेक्स्ट टाइम बात करेंगे। ये ऑन ऑफ स्विच है, engine start on off switch है। नीचे जो स्विच है वो ये देखिए, ये इंजन यहाँ से ऑन होगा और यहाँ देखिए स्टार्ट हो जाएगा और वापस आपको इंजन ऑफ करने के लिए वापस ये क्रॉस वाले पे यहाँ पर कर देना तो इंजन ऑफ हो जाएगा। ये सेंट्रल है और यहाँ आगे फर्स्ट पे करेंगे तो स्टार्ट होता है यहाँ पे। ओके, तो यहाँ देख लीजिए और बाकी चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। इस लेफ्ट हैंड साइड में आप देख लीजिए, ये हैजार्ड लैम्प का जो अपनी लाइट का बटन है, अभी देखिए जो इस स्टार्टिंग में रहती है स्टैंड बाई डीआरएल है, वो आपकी एक लो बीम पे रहती है और हाई बीम आप यहाँ से कर सकते हैं, पास वगैरह यहाँ से कर सकते हैं। ये इंडिकेटर स्विच है, सिंगल इंडिकेटर दोनों तरफ का, तो इससे और राइट हैंड साइड में वो है हैजार्ड का, यानी कि चारों इंडिकेटर एक साथ काम करेंगे। अगर आप बारिश वगैरह फॉग वगैरह में चल रहे हैं तो हैजार्ड का कंपनी से आपको सिस्टम दे दिया गया है, ठीक है। और बात करें नीचे हॉर्न का स्विच आपको देखने के लिए मिल जाता है। बाकी इसमें लगभग लगभग सारी फैसिलिटीज़ हमको देखने के लिए मिलती है। तो यहाँ आपको 350 सीसी का इंजन मिल, तो फाइनली इसका एग्जॉस्ट नोट कुछ इस टाइप का है। बात कर लेते हैं देखिए टायर प्रोफाइल की, जो ये है अपना रियल टायर प्रोफाइल है, तो इसकी जो प्रोफाइल आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी। यहाँ पर इसकी जो रियल टायर प्रोफाइल है वो है one forty seventy by R seventeen, ठीक है, सेवेंटी सेवेंटी सेवनटीन इंच का टायर है। यहाँ गियर शिफ्ट आपको देखने के लिए मिल जाता है, एक नीचे चार ऊपर, वही वाला जो रॉयल एनफील्ड में हमेशा से होता है। फ्रंट टायर की जो प्रोफाइल है वो आपको देखने को मिल जाएगी एक सौ दस सत्तर आर सत्रह, यानी कि ये आपकी।
सो गाइज हमने हमारी क्लासिक 350 को लगभग थ्री ईयर यूज़ किया, उसके बाद में हमने उसे सेल कर दिया और अब हमने टेस्ट ड्राइव ली थी हंटर की और फिर हमको ये कलर भी थोड़ा डिफरेंट लगा, हमने ले ली hunter 350 बिकॉज इसकी जो टायर्स वगैरह आपको पूरी डिटेल्स आपको दिख जाएगी इस वीडियो में। इसके टायर्स भी काफ़ी अच्छे हैं और ये एक कंफर्टेबल राइड के हिसाब से बहुत ही बेस्ट बाइक है। इसमें क्या क्लासिक में हम काफ़ी लंबी राइड करते थे तो थक जाते थे, बट इसको मैंने एक अच्छी लंबी राइड्स करके देख ली, कोई भी मतलब थकान वगैरह इतनी नहीं होती एज अ स्पोर्ट बाइक की तरह है। प्लस इसका जो पिकअप वगैरह है वो भी अच्छा है, माइलेज भी बहुत अच्छा है। ये हमें ऑन रोड लगभग दो लाख बीस हज़ार रुपये कैश में पड़ी है और काफ़ी अच्छी बाइक है। बाकी आप इसका पूरा डिस्क्रिप्शन देखिएगा, वॉक अराउंड वगैरह मैं पूरा वीडियो दे दूंगा, तो कॉन्ग्रेचुलेशन तो दे ही दीजिएगा। बाकी नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलेंगे। सो फाइनली गाइस अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब करना चैनल को। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट इंटरेस्टिंग अमेजिंग वीडियो में। जब तक के लिए भैया जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।